Hello and hi to all my dear students दोस्तों, आज पेपर चेकिंग का थर्ड डे था और दो दिन में जितने भी मैंने फिजिक्स के फैकल्टी से बात करी है, उनका रिस्पॉन्स जो है बहुत पॉजिटिव है। आज एक सर से मेरी बात हुई जो पेपर चेकिंग में जाते हैं, फिजिक्स के पेपर वो चेक करते हैं। बहुत ही अच्छे फीडबैक थे उनके। आज का पेपर देख के उन्होंने बहुत ही अच्छे कमेंट्स किए। उनका कहना था कि आज इनफैक्ट उन्होंने एक बच्चे को 50 में से 50 मार्क्स दिए हैं थ्योरी के अंदर फिजिक्स में। उनका कहना ये था कि बोर्ड में ऐसा रूल है कि फ़ोटो नहीं खींच सकते हैं, बाकी वो सप्लीमेंट्री का फ़ोटो खींच के भी यहाँ पे रखते या फिर मुझे शेयर करते तो मैं चैनल पे रखता, पर बोर्ड में ऐसा रूल है कि आप फ़ोटोज़ नहीं ले सकते हो। तो दैट्स वाई वो जो है तो वो पूरा आंसर की जो है फिफ्टी में से फिफ्टी जिसके मार्क्स हैं, वो आंसर शीट हम नहीं देख पाएँगे इस रूल की वजह से। बाकी उनके कमेंट्स ऐसे थे कि फिफ्टी में से फिफ्टी उन्होंने दिए हैं। फिर उन्होंने ये भी बताया कि मेजोरिटी जो बच्चे हैं, जो पेपर वो चेक कर रहे हैं, उसमें सभी बच्चों के ट्वेंटी फाइव प्लस तो है ही। जो सम्स हैं, उसके अंदर बच्चों को कॉन्फिडेंस नहीं था तो आंसर तक उन्होंने किया है। कुछ बच्चों ने आंसर भी सही लिखे हैं, पर कुछ बच्चों ने मेथड भी किया है तो उसको भी, उनको भी मार्क्स मिल रहे हैं। तो फिजिक्स के लिए तो बहुत ही अच्छे कमेंट चाहिए। उन्होंने ये भी बताया कि तीन या चार पेपर हर रोज एटी या नाइन्टी पेपर वो चेक करते हैं, उसमें तीन या चार पेपर ऐसे होते हैं जिनके मार्क्स ज़ीरो होते हैं, क्योंकि उन्होंने खाली क्वेश्चन लिख के छोड़ दिया है। अब क्वेश्चन लिख के छोड़ दिया है तो कल भी मैंने बताया था कोई हमारे पास एविडेंस नहीं होता। अगर हमें मार्क्स आपको देने भी है, अगर आपने छोड़ दिया है तो फिर मार्क्स कैसे मिलेंगे? क्वेश्चन ही लिखा है आपने, आंसर अटेम्प्ट ही नहीं किया आपने, तो फिर तो कोई एविडेंस नहीं है मार्क्स देने का। समझ आया आपको? तो ऐसे तीन चार पेपर हर रोज चेकिंग में आ रहे हैं जिनके ज़ीरो मार्क्स हो। आज मैंने मैथ्स के सर से भी बात हुई, उन्होंने बोला कि आज का पेपर चेकिंग काफ़ी अच्छा रहा। पहले दो दिन उनका पेपर चेकिंग, मतलब उनका जो वो जो उनको पेपर मिल रहे थे वो पेपर्स के अंदर ज़्यादा मार्क्स नहीं आ रहे थे, बट आज फोर्टी प्लस आठ या दस बच्चे थे, उन, उन्होंने शायद सिक्सटी बोला, हाँ सिक्सटी पेपर चेक किए और अच्छे खासे बच्चे जो है फोर्टी प्लस आज उन्होंने स्कोर किया है। ज़ीरो वाली तीन चार सप्लीमेंट्री हर रोज़ मिलती है और मेजोरिटी बच्चे जो हैं बीस पच्चीस मार्क्स के ऊपर हैं। chemistry वाले सर जो हैं उनसे मेरी बात हुई है, उन्होंने बोला कि chemistry के पेपर ठीक लिखे हैं, सभी बच्चों के पंद्रह से तीस के बीच में मार्क्स आ रहे हैं और फोर्टी प्लस वाले बच्चे chemistry के अंदर बहुत कम है और ज़ीरो वाली सप्लीमेंट्री तीन चार मिल रही है उनको भी पर डे। तो ये दोस्तों अपडेट है, तीन दिन हो चुके हैं, आज तीसरा दिन था पेपर चेकिंग का। अभी शायद और जैसे मैंने कल बताया था सात या आठ दिन और चलेगा ये सिलसिला और नौ और दस तारीख टेंथ अप्रैल तक शायद ये पूरा जो पेपर चेकिंग का जो भी प्रोसीजर है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर मार्क्स बोर्ड में जाएँगे, सबमिट होंगे, सप्लीमेंट्री सबमिट हो जाएगी, फिर धीरे धीरे रिजल्ट बनेगा।
और रिज़ल्ट बनने के बाद पूरी जो आपकी मार्कशीट है वो रेडी हो जाएगी। और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कल मैंने जैसे आपको बताया था May tenth to twenty of May के बीच में हम रिजल्ट यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हम ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 20 मई तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और फिर जैसे ही रिजल्ट आएगा तुरंत फॉर्म्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो जाएगा। और जो बच्चे फेल हुए हैं एक या दो सब्जेक्ट में, वो जुलाई में एग्जाम दे सकते हैं। जो तीन में फेल होंगे उनको अगले साल अपीयर होना होगा। तीन सब्जेक्ट के लिए जुलाई में एग्जाम नहीं आता है। जिन बच्चों को अपना रिजल्ट इंप्रूव करना होगा, भले पास होंगे, इंप्रूव करना होगा, तो वो अगले साल जो है वो एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है, इंप्रूवमेंट करने के लिए। और आपको जैसे मैंने आगे बताया था, अगले साल के लिए 2024 बोर्ड के एग्जाम के लिए chemistry में अगर हम मैं पर्टिकुलर बात करूं तो यहाँ पे chemistry में ट्वेल्थ के सिलेबस से छह चैप्टर निकल चुके हैं, तो दस चैप्टर का ही सिलेबस है। तो इंप्रूवमेंट एग्जाम डेफिनेटली आप दे सकते हो, उसका नोटिफिकेशन है ना, जैसे ही बोर्ड का रिजल्ट आएगा उसी वीक में नोटिफिकेशन आएगा। तो दोस्तों ये था आज का अपडेट, मैंने आपको पूरा जो लेखा जोखा था आज के दिन का वो पूरा मैंने बता दिया। और भी आपके कुछ क्वेरीज है तो डेफिनेटली दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, I will try to answer as soon as possible. Okay students, तो मिलते हैं कल, देखते हैं कि कल जो फैकल्टीज है उनके क्या रिव्यू है सप्लीमेंट्री देखने के बाद। ओके स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं कल के वीडियो लेक्चर में। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट बॉक्स में डेफिनेटली लिखना कि ये आपका कॉन्फिडेंस कितना बूस्ट कर रहा है, या फिर आपको कुछ डाउट है तो डेफिनेटली कमेंट्स में लिखना। Thank you so much students.